नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 6 मई तक बढ़ा लॉकडाउन। झारखंड में लॉकडाउन को एक बार फिर से 6 मई तक बढ़ा दिया गया है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने झारखंड में बढ़ते कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए यह बड़ा फैसला किया है। बुधवार को आपदा प्रबंधन प्राधिकार के सदस्यों के साथ उच्च स्तरीय बैठक के बाद सीएम ने यह निर्णय लिया कि लॉकडाउन को एक सप्ताह के लिए और सख्ती के साथ बढ़ाया जाए। लोग सुबह छः बजे से दोपहर तीन बजे तक ही घरों से बाहर निकल सकते हैं। उन्हें घरों से निकलने की वाजिब वजह बतानी होगी। बता दें, दोपहर तीन बजे से शाम छः बजे तक सिर्फ मेडिकल संबंधित, शादी समारोह संबंधित, अंतिम संस्कार संबंधित को ही अनुमति दी गई है। लॉकडाउन में क्या क्या खुलेंगे? दवा, स्वास्थ्य संबंधी व स्वास्थ्य उपकरण संबंधी दुकानें खुलेंगी। उचित मूल्य की दुकानें जैसे किराना व जरूरी की वस्तुएं बेचने वाली दुकानें प्रत्येक दिन दोपहर दो बजे तक ही खुलेंगी। Petrol pump, LPG, CNG outlet खुलेंगे। थोक खुदरा दुकान, फुटपाथ की सब्जी फल की दुकानें, दूध व दूध की सामग्री की दुकानें, मिठाइयाँ की दुकानें, पशु चारा की दुकानें भी दोपहर दो बजे तक ही खुलेंगी। होटल व रेस्तरां में बैठकर खाना प्रतिबंध है, सिर्फ होम डिलीवरी की ही अनुमति दी गई है। राष्ट्रीय राजमार्ग पर ढाबा खोलने की अनुमति, दुकानों के लिए सामान ढोने वाले वाहन को अनुमति, औद्योगिक व खनन संबंधित कार्य चलते रहेंगे। निर्माण कार्य व मनरेगा संबंधित कार्य चलेंगे, इससे संबंधित दुकानें भी दोपहर दो बजे तक खुलेंगी। ऑनलाइन मार्केटिंग संबंधित कार्य भी दोपहर दो बजे तक ही चलेंगे। पशु संबंधित दुकान, शराब की दुकान, वाहन मरम्मत की दुकान भी दोपहर दो बजे तक ही खुलेंगी। ठंडा घर व गोदाम की दुकानें खुला रहेंगे। भारत सरकार के कार्यालय भी अधिकतम पचास फीसदी उपस्थिति के साथ दोपहर दो बजे तक ही खुलेंगे। बैंक, एटीएम, वित्तीय गतिविधियां, बीमा कंपनी आदि भी दोपहर दो बजे तक ही खुलेंगी। राज्य सरकार के कार्यालय जैसे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग, गृह कार्य एवं आपदा प्रबंधन विभाग, सभी पुलिस, गृह रक्षा वाहिनी, अग्निसेवक, उपायुक्त, नगर निगम, बीडीओ, सीओ, सीडीपीओ और ग्राम पंचायत कार्यालय में भी अधिकतम पचास फीसद उपस्थित होगी। प्रिंट व इलेक्ट्रॉनिक मीडिया खुली रहेंगी। इसके अलावा वैसी दुकानें, कार्यालय जो कोरोना के नियंत्रण में सहायक होंगे, उन्हें खोलने पर राज्य सरकार या उपायुक्त निर्णय ले सकते हैं। सभी धार्मिक स्थल खुले रहेंगे, लेकिन श्रद्धालुओं का प्रवेश प्रतिबंध रहेगा। पाँच या उससे अधिक व्यक्ति एक स्थान पर नहीं जुटेंगे। शादी समारोह में अधिकतम पचास व्यक्ति को जाने की अनुमति, वहीं अंतिम संस्कार में तीस व्यक्ति ही जा सकेंगे। सभी तरह के जुलूस, चाहे धार्मिक हो या फिर शादी संबंधी हो, प्रतिबंधित रहेगा।
सभी शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे, सिर्फ ऑनलाइन क्लास ही चलेंगे। राज्य सरकार के अधीन सभी तरह की परीक्षाएं अगले आदेश तक प्रतिबंधित है। सभी मेला व प्रदर्शनी पर रोक है। सिनेमा हॉल, मल्टीप्लेक्स, थिएटर, सभा हॉल बंद रहेंगे। सभी stadium, gym, swimming pool, park बंद रहेंगे। बिना मास्क या फेस कवर के कोई भी व्यक्ति सरकारी दफ्तर, railway, airport, bus stand, auto rickshaw या किसी दुकान में नहीं जा सकता। नौवीं और ग्यारहवीं की नहीं होगी परीक्षा, मैट्रिक और इंटर पर संशय। झारखंड में पहली से आठवीं की तर्ज पर नौवीं और ग्यारहवीं की कक्षा के परीक्षार्थियों की भी परीक्षा नहीं होगी। इन दोनों कक्षाओं के छात्र छात्रा भी आठवीं तक के छात्र छात्राओं की तर्ज पर अगली कक्षा में प्रमोट होंगे। राज्य सरकार इसकी तैयारी कर रही है, इसकी घोषणा आने वाले दिनों में की जाएगी। वहीं मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा को लेकर भी मंथन जारी है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग को परीक्षा लेने या नहीं लेने की स्थिति में कैसे पास किया जाए, इसका भी फॉर्मूला तय कर लिया है। पचासी वर्षीय कोरोना पीड़ित ने चालीस वर्षीय व्यक्ति के लिए अस्पताल में छोड़ा बेड। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवकों ने समय समय पर मानवता का ऐसा उदाहरण पेश किया है जो दूसरे लोगों के लिए अनुकरणीय रहा है। बता दें, नागपुर में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बचपन से स्वयंसेवक पचासी वर्षीय नारायण दाफड़कर पिछले दिनों कोरोना से संक्रमित हो गए थे। अंतिम संस्कार में लूट, रांची में पाँच की जगह पच्चीस हजार तक की वसूली। कोरोना महामारी के दौर में जहां हर तरफ लूट मची है, रांची में अंतिम संस्कार भी महंगा हो गया है। अंतिम संस्कार करा रहे लोग परिजनों की मजबूरी का फायदा उठाने से नहीं चूक रहे हैं। अंतिम संस्कार के लिए पाँच हजार की जगह पच्चीस हजार रुपये तक लिए जा रहे हैं। इरफान अंसारी ने किया प्लाज्मा ऐप लॉन्च। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष सह विधायक इरफान अंसारी ने कोरोना वैश्विक महामारी के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए प्लाज्मा ऐप डिजाइनर कराया और इसे लॉन्च किया। कोरोना के मरीज आसानी से ऐप में जाकर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और प्लाज्मा ले सकते हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना मरीज या उनके परिजनों को इधर उधर परेशान होने की जरूरत नहीं है। झारखंड में नक्सल अभियान पर ब्रेक, स्पेशल ब्रांच जगुआर जैप के पुलिसकर्मियों में कोरोना संक्रमण बढ़ा। झारखंड में माओवादियों के खिलाफ चल रहे अभियान पर ब्रेक लग गया है। बता दें, कोरोना संक्रमण फैलने के बाद माओवादी प्रभाव वाले जिलों में कोई बड़ा अभियान नहीं चल रहा है। सिर्फ स्थानीय स्तर पर पुलिस माओवादियों की गतिविधियों की मॉनिटरिंग कर रही है। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक राज्य पुलिस मुख्यालय व स्पेशल ब्रांच में कोरोना संक्रमण फैलने के कारण भी माओवादियों के खिलाफ अभियान की रणनीति नहीं बन पा रही है। झारखंड में आठ हज़ार पचहत्तर नए केस मिले हैं। झारखंड में एक सौ उनचास की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या तेईस सौ पंचानवे है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या चौवन हज़ार आठ सौ सोलह है। भारत में तीन लाख उनासी हज़ार एक सौ चौंसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख चार हज़ार आठ सौ बारह है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीस लाख सतहत्तर हज़ार एक सौ इक्कीस है। भारत में दो लाख सत्तर हज़ार दो सौ दो मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में तैंतालीस सौ बासठ मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में मिले मरीज इस प्रकार हैं। रांची सत्रह सौ इकहत्तर, पूर्वी सिंहभूम आठ सौ बावन, हजारीबाग पाँच सौ बयासी, लोहरदगा चार सौ अठहत्तर, कोडरमा तीन सौ चौंसठ, गुमला तीन सौ इक्यावन, पलामू तीन सौ सड़सठ, रामगढ़ तीन सौ तिरपन, देवघर तीन सौ इक्कीस, बोकारो तीन सौ सत्रह, चतरा दो सौ नवासी, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ बासठ, लातेहार दो सौ उनसठ, जामताड़ा दो सौ बाईस, धनबाद दो सौ अठारह, सिमडेगा एक सौ इकहत्तर, गिरिडीह एक सौ तिरसठ, गढ़वा एक सौ तिरपन, गोड्डा एक सौ बावन, खूंटी एक सौ अड़तीस, सरायकेला खरसावां एक सौ इक्कीस, दुमका एक सौ तेरह, साहिबगंज अड़तालीस, पाकुड़ दस मरीज मिले हैं। बता दें राज्य में एक सौ उनचास मरीज की मौत हुई है, जो रांची से छियालीस, पूर्वी सिंहभूम तेईस, कोडरमा ग्यारह, रामगढ़ नौ, धनबाद सात, खूंटी गढ़वा से छः छः, लोहरदगा, देवघर, गिरिडीह, हजारीबाग तथा सरायकेला में पाँच पाँच, गोड्डा पश्चिमी सिंहभूम में चार चार, बोकारो व चतरा में तीन तीन, पलामू लातेहार में दो दो, वहीं जामताड़ा, पाकुड़ व दुमका में एक एक मरीज की मौत हुई है। शादी समारोह में शाम छः बजे के पहले पहुंचना अनिवार्य। राज्य सरकार ने शादी समारोह या अंतिम संस्कार के कार्यक्रम के लिए समय की बाध्यता नहीं रखी है। इतना आदेश अनिवार्य किया गया है कि दोपहर तीन बजे से शाम छः बजे तक ऐसे समारोह में शामिल होने के लिए जा सकते हैं। शादी समारोह में अधिकतम पचास व्यक्ति और अंतिम संस्कार के कार्यक्रम में अधिकतम तीस व्यक्ति ही शामिल होंगे। बता दें बैंक्वेट हॉल में सिर्फ शादी व अंतिम संस्कार के ही कार्यक्रम हो सकेंगे। सचिवालय में कोरोना से अब तक दस की मौत। झारखंड में कोरोना वायरस का कहर जारी है, संक्रमण की रफ्तार जारी है, तो इस वायरस के प्रकोप से मरने वालों की तादाद भी कम नहीं है। बता दें इस वायरस ने आम जनता को ही नहीं बल्कि राज्य के आधा दर्जन से अधिक पत्रकारों व दर्जन भर अधिकारियों तक को अपना शिकार बना लिया है। कोरोना महामारी के दौरान विधि व्यवस्था की ड्यूटी को जिलों में तैनात करे पच्चीस कंपनी बल। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए सरकार से जारी दिशा निर्देश का पालन कराने के लिए जिलों में पच्चीस कंपनी अतिरिक्त बल तैनात करने के लिए गृह विभाग ने पुलिस मुख्यालय से पत्राचार किया है। गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का के निर्देश पर पुलिस मुख्यालय को बुधवार को भेजे गए पत्र में लिखा गया है कि जिले में शांति व्यवस्था या विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए पच्चीस कंपनी इंडियन रिजर्व बटालियन या रैपिड एक्शन पुलिस को तैनात करना अनिवार्य है। उत्तराखंड में मारे गए पंद्रह मजदूरों के शव रांची पहुंचा, आश्रितों को मिलेगा मुआवजा, कृषि मंत्री। उत्तराखंड में हिमस्खलन में मारे गए पंद्रह मजदूरों के पार्थिव शरीर को देहरादून से स्पेशल विमान से बुधवार शाम को रांची लाया गया, जिन्हें बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के कार्गो टर्मिनल में रखा गया और जिला प्रशासन के अलावा कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के द्वारा श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस अवसर पर कृषि मंत्री ने कहा कि जो घटनाक्रम श्रमिक के साथ हुई, इस मामले को लेकर सरकार संवेदनशील है। मृतकों के परिजनों, आश्रितों को आपदा प्रबंधन के तहत मुआवजा और सरकारी सहायता भी प्रदान की जाएगी।
दस मई तक सरना प्रार्थना सभा के सभी कार्यक्रम स्थगित। सरना धर्म प्रार्थना सभा भारत की वर्चुअल बैठक बुधवार को हुई। सभा के राष्ट्रीय महासचिव डॉक्टर प्रवीण उरांव ने जानकारी दी कि प्रार्थना सभा के सभी कार्यक्रमों को 10 मई तक कोरोना को लेकर स्थगित कर दिया गया है। इसके अलावा बैठक में निर्णय लिया गया कि सरना समाज में शादी में कम लोगों की उपस्थिति और दोनों लड़का लड़की पक्ष के पंच की उपस्थिति में ही विवाह संपन्न कराया जाएगा। किताबों के लिए बच्चों को करना होगा और इंतजार। सरकारी स्कूल के विद्यार्थियों को किताबों के लिए अभी और इंतजार करना होगा। लॉकडाउन की अवधि बढ़ने के कारण विद्यार्थियों को तय समय से किताब उपलब्ध नहीं हो पाएगी। शिक्षा विभाग ने पाँच मई तक स्कूलों को किताब बांटने का निर्देश दिया था। लॉकडाउन से पहले रांची शहर क्षेत्र के कुछ स्कूलों में किताबें पहुँच गई थी। सैलून संचालकों के लिए राशन की मांग। झारखंड के सैलून संचालक को जीविका का संकट को देखते हुए जामताड़ा नाई समाज के जिला अध्यक्ष अभिजीत भंडारी ने झारखंड सरकार से सैलून संचालकों के लिए राशन की मांग करते हुए उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी में सरकार का साथ देना हमारी प्राथमिकता है। पंद्रह मई बाद केसेज में होगी बढ़ोतरी। देश व राज्यों में कोरोना के गंभीर परिणाम को लेकर आईआईटी के वैज्ञानिकों व वाशिंगटन यूनिवर्सिटी के institute for health metrics and evaluation के शोधकर्ताओं ने आगाह किया है कि आने वाले तीस दिन हमारे लिए बेहद अहम हैं। शोधकर्ताओं का अनुमान है कि आने वाले तीस दिन बेहद अहम है। यही वो समय है जब कोरोना संक्रमण पीक पर रह सकता है। खासकर पंद्रह मई के बाद भारत में कोरोना केस की संख्या में बढ़ोतरी हो सकती है। लोहरदगा में मरीज की मौत के बाद सदर अस्पताल में तोड़फोड़। लोहरदगा सदर अस्पताल में बुधवार को एक मरीज की मौत के बाद सौ जनों ने सदर अस्पताल में तोड़फोड़ की। आक्रोशित सौ जनों ने कई ऑक्सीजन सिलेंडर के नॉब को तोड़ डाला, टेबल और कागजातों को उलट पुलट कर दिया। वहीं सदर अस्पताल में मौजूद चिकित्सक और चिकित्सा कर्मियों के साथ दुर्व्यवहार किया। बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री को दिया सुझाव। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने बुधवार को मुख्यमंत्री hemant Soren को सुझाव दिया है। उन्होंने कहा है कि पीएम केयर से झारखंड को कोरोना काल में पाँच सौ चौहत्तर वेंटिलेटर मिलने और इनका वितरण कर दिए जाने की जानकारी है। कहने के लिए इनमें से अधिकांश का इंस्टॉलेशन भी दिखा दिया गया है, लेकिन वास्तव में यह दिखावे के आंकड़ा है। वैक्सीनेशन की गति को और बढ़ाने की जरूरत, कृषि मंत्री। झारखंड में कोरोना संक्रमण पर अंकुश को लेकर वैक्सीन का काम जोर शोर से चल रहा है। वैक्सीनेशन की स्थिति का जायजा लेने के लिए राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख, प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे और लाल किशोर नाथ शाहदेव ने राजधानी रांची के विभिन्न टीकाकरण केंद्रों का निरीक्षण किया। धन्यवाद।